Welcome back students. Here is the next topic, chemical properties of metals and non-metals. Metals और Non-Metals की केमिकल प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में। हम लोगों ने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑलरेडी इससे पहले वाली वीडियो में डिस्कशन हो चुका है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन था। सिमिलरली वैसे ही केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक में ही आते हैं। ज़्यादा फिजिकल प्रॉपर्टीज़ काम की हैं फ़िलहाल आपके, क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज़ में रिएक्शन ज़्यादा होती हैं, जो कि टेंथ क्लास में ज़्यादा काम की आएंगी। फ़िलहाल आपके लिए फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, बट ये भी इतना कम इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट ही है, ज़्यादा बस फिजिकल थी। अब देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज़ मेटल्स और Non-Metals की। केमिकल में हमें पढ़ना क्या होता है, पहले ये केमिकल में हम लोग ये देखते हैं कि ये जो मेटल्स हैं या नॉन मेटल है जिनके बारे में पढ़ रहे हैं, वो किसके साथ रिएक्ट कर सकते हैं, यानी किसके साथ रिएक्शन कर सकते हैं, किसके साथ जुड़ सकते हैं। जब वो उसके साथ कंबाइन होंगे तो वो क्या बनाएंगे, तो इन सब के बारे में कि वो किसके साथ रिएक्शन करते हैं और क्या फॉर्म कर सकते हैं, यही होती है केमिकल प्रॉपर्टीज़। तो देखिए जनरली ज़्यादातर ऑल द मेटल्स, ज़्यादातर मेटल्स सभी के सभी शो सिमिलर, लगभग सेम। एक तो वर्ड होता है सेम, सेम का मतलब तो होता है एग्जैक्टली सेम हो जाना, बिल्कुल सेम, और सिमिलर मतलब थोड़ा थोड़ा सेम सा, थोड़ा थोड़ा सेम सा, मतलब एग्जैक्टली सेम नहीं है, लगभग सेम जिसे कहेंगे। ज़्यादातर जो मेटल है शो सिमिलर, लगभग सेम केमिकल प्रॉपर्टी दिखाते हैं, क्योंकि अगर बिल्कुल सेम दिखाना होता फिर वो मेटल भी सेम ही बन जाते। बट देयर रिएक्टिविटी, लेकिन जो उनकी रिएक्टिविटी है कि कौन कितनी जल्दी रिएक्ट करेगा, डिपेंड अपॉन, रिएक्ट करना मतलब कंबाइन हो जाना, किसी के साथ भी जुड़ने को रेडी हो जाना। डिपेंड अपॉन देयर नेचर कि वो कौन कितनी जल्दी रिएक्ट करेगा वो डिपेंड करता है उनका नेचर कैसा है, यानी आयरन है, कॉपर है, तो वो अलग-अलग मटेरियल है, उनका नेचर भी अलग-अलग होगा। एंड रिएक्शन कंडीशन, और रिएक्शन की कौन सी कंडीशन है, कम टेम्परेचर, ज़्यादा टेम्परेचर, या किसके साथ रिएक्ट करवा रहे हैं, ये सब conditions. Metals are different from, metals अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं from non metal, non metal से depending upon their chemical properties. ये दोनों एक दूसरे से अलग हैं। एक तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी हम लोगों ने पढ़ा था, बिल्कुल अलग-अलग है, उसी तरीके से इनकी केमिकल रिएक्टिविटी भी काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग होती है। सो फर्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है हमारे पास रिएक्शन विद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ reaction. Metals react with oxygen, metal जो है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं टू फॉर्म मेटल ऑक्साइड्स। क्या बनाने के लिए? मेटल की ऑक्साइड बनाने के लिए। मेटल ऑक्सीजन के साथ जुड़ते हैं और मेटल की ऑक्साइड बन जाती है। जब भी कोई ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है ना तो उसकी ऑक्साइड बन जाएगी। तो कौन जुड़ा है? मेटल। किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ। तो क्या बनेगी? मेटल की oxide. That are basic in nature.
या तो किसी की ऑक्साइड एसिडिक हो सकती है या बेसिक हो सकती है। एसिडिक खट्टी चीज़ों के लिए यूज़ होता है और बिट और बिटर चीज़ों के लिए, मतलब थोड़ी कड़वी और फीकी सी चीज़ों के लिए बेसिक यूज़ होता है। जैसे नींबू है, नींबू में एसिड होता है, सिट्रिक एसिड, क्योंकि वो खट्टा है। जितने भी खट्टे फ्रूट है सब में क्या होता है, एसिड होता है। जबकि जितने भी खारी चीज़ें हैं या कड़वी चीज़ें हैं, जैसे कि बेकिंग सोडा लगा लो, ये क्या होते हैं, बेसिक होते हैं। तो ये जो मेटल के ऑक्साइड है ना, मेटल जब ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है और जो चीज़ बनेगी वो बेसिक होती है। मोस्ट ऑफ द मेटल्स, ज़्यादातर जो मेटल है फॉर्म बेसिक ऑक्साइड, वो क्या बनाते हैं, क्योंकि मेटल की ऑक्साइड बनेगी और वो कैसी होती है, बेसिक, तो बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं। इसके बाद आपके पास एक एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर थ्री, इसमें क्या किया हुआ है, टू शो that आपको शो करना है metal react with oxygen, metal oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं टू फॉर्म बेसिक ऑक्साइड, और जो ऑक्साइड बनेगी वो कैसी बनेगी, बेसिक ऑक्साइड बनेगी। इसके लिए आपको करना क्या है, मैं सीधा डायरेक्टली एक्सपेरिमेंट बता देती हूँ क्या क्या हुआ है। देखिए ये बर्नर होता है, बंसन बर्नर कहते हैं इसे। जैसे हम लोग घर पर तो चूल्हे का यूज़ करते हैं, वैसे ही एक्सपेरिमेंट करना है तो वो बहुत ज़्यादा आग प्रोड्यूस करेगा, तो हम लोग लेबोरेटरी में छोटा सा बर्नर होता है, बिल्कुल थोड़ी सी आग निकलेगी इसमें, तो बर्नर का यूज़ किया। इसके अंदर भी जैसे पेट्रोल भरा जाता है ना, इसके अंदर एक स्पिरिट लैंप नाम का लिक्विड भरा जाता है, पेट्रोल की तरह ही होता है, तो वो भरा जाता है जिससे ये जल जाता है। फायर, आग प्रोड्यूस हुई। A pair of tongue, tongue मतलब चिमटी, पेयर क्योंकि चिमटी के दो होते हैं ना, तो इसीलिए पेयर बोला, पेयर ऑफ टंग लिया। मैग्नीशियम की रिबन ले ली, मैग्नीशियम क्या था, एक मेटल, मेटल की बिल्कुल छोटी सी टुकड़ा सा ले लिया रिबन फॉर्म में। अब इसको क्या कर रहे हैं हम, जला रहे हैं। देखिए एक इम्पोर्टेंट थिंग, किसी भी चीज़ को जलाने का मतलब होता है उसे ऑक्सीजन देना, किसी भी चीज़ को जलाने का मतलब है उसे ऑक्सीजन देना, यानी हम क्या कर रहे हैं, मैग्नीशियम की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं और हमारा फर्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं, इसका मतलब मेटल के ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन। तो अब जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो बन जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम का सिंबल होता है एम जी, ऑक्सीजन के लिए ओ टू यूज़ होता है और बन जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ, ठीक है। मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया और बना दिया, जला दिया मतलब ऑक्सीजन दे दिया, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। अब हमें ये चेक करना है कि ये जो है एसिडिक है या बेसिक है। मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है, मैग्नीशियम ऑक्साइड ये बन गया ना। अगर आपको चेक करना चाहते हो कि ये बेसिक है या नहीं है, हम इसमें पानी डाल देते हैं। वैसे इसके बहुत सारे तरीके हैं जो आप टेंथ क्लास में ज़्यादा अच्छे से स्टडी करोगे। मैग्नीशियम ऑक्साइड अगर पानी में डालोगे तो ये पार्शली, इसके अंदर पार्शली मतलब आधा, एक तो कम्प्लीटली वर्ड यूज़ करें पूरा अच्छे से डिज़ोल्व नहीं होगा, पार्शली डिज़ोल्व हो जाता है। क्या बना देता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसका फॉर्मूला है एम जी, हाइड्रोक्साइड मतलब ओ एच, तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना देता है। और जिस भी चीज़ के पीछे ओ एच लगेगा वो एक बेस ही होता है। तो हमें पता चला कि मैग्नीशियम की ऑक्साइड बनने के बाद वो जो है वो बेसिक बनाया।
तो इसीलिए बोल रहे हैं मेटल जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं to form basic oxide, basic oxide बनाने के लिए, ठीक है। तो यही रिएक्शंस आपको नीचे दी हुई हैं। मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया, बर्न हो रहा है डेजलिंग वाइट फ्लेम के साथ, वाइट लाइट आग सी जलती है ना, तो काफ़ी ज़्यादा एक ही दम से आग जल रही है वाइट कलर की, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना जो कि बेसिक है। इसके अंदर जब पानी डाला तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना। चेक करना है कि ये बेस है या नहीं, एक तो ओ एच देखते ही पता चल जाता है। मैग्नीशियम एक ना, लिटमस पेपर होते हैं, लिटमस पेपर होते हैं रेड और ब्लू कलर के। अगर आप रेड लिटमस पेपर को मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन में डालोगे तो वो ब्लू कलर में हो जाएगा। रेड से ब्लू, रेड से ब्लू अगर हो जाए इसका मतलब वो चीज़ बेस होती है। रेड से ब्लू, लास्ट में बी वर्ड है ब्लू का, और ये भी बेस को बी का ही शो करता है, इसका मतलब ब्लू होते ही वो बता देगा कि ये चीज़ बेस है। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो ऑक्साइड है वो बेसिक इन नेचर है, तो हमें यहाँ से ये कंक्लूजन मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए when an iron, अभी तो हमने मैग्नीशियम का किया, इसी तरीके से जब iron object is left in damp air, यानी डैम्प एयर का मीनिंग होता है मॉइस्चर वाली हवा में, जब आयरन लोहे को आप छोड़ देते हो नमी वाली जगह पे for a considerable amount of time, काफ़ी ज़्यादा टाइम के लिए, it get covered with reddish brown flaky substance, इसके ऊपर जंग चढ़ जाती है ना, थोड़ी सी, अ, रेडिश ब्राउन कलर की जंग जिसे हम बोलते हैं कि एक लेयर सी चढ़ गई, दिस इज कॉल्ड, इसी को कहते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन, लोहे पर जंग लग जाना, रस्ट मतलब जंग लगना। ड्यूरिंग रस्टिंग ऑफ आयरन, तो ये जंग कैसे लगी, क्या चीज़ चढ़ गई उसके ऊपर? During rusting of iron, iron के जंग लगने के दौरान iron metal combine with oxygen, iron metal जो है हवा में छोड़ा, हवा में क्या है, ऑक्सीजन है, डैम्प एयर में छोड़ा तो वहाँ पर मॉइस्चर भी है यानी वाटर भी है। In the presence of water, water की प्रेजेंस में ये तीनों चीज़ें आपस में जुड़ जाती हैं और क्या बन जाता है, हाइड्रेटेड यानी पानी वाला आयरन ऑक्साइड, क्योंकि किसी के साथ ऑक्सीजन जुड़ेगा तो उसकी ऑक्साइड बनेगी, आयरन ऑक्साइड बनी और वो भी पानी के साथ वाली, तो हाइड्रेटेड वर्ड वाटर को शो करता है। तो पानी वाली आयरन ऑक्साइड की एक लेयर चढ़ गई, एक पाउडर सा उसके ऊपर चढ़ गया जो हमें रेडिश ब्राउन कलर का दिखता है, जिसको हम जंग कहते हैं। तो एक लेयर चढ़ गई। This hydrated iron oxide is called, इसी को जंग कहते हैं यानी कि रस्ट कहते हैं। It is reddish brown in colour, इसका कलर कैसा है, रेडिश ब्राउन है, ठीक है। वैसे अगर इसका फॉर्मूला देखना हो ना तो इसका फॉर्मूला होता है एफ ई टू, आयरन को एफ ई बोलते हैं, ऑक्साइड को ऑक्सीजन ओ बोलते हैं, F E two O three dot, पानी भी जुड़ गया तो एक्स वाटर मॉलिक्यूल, क्योंकि पानी जितना होगा उतनी ज़्यादा पानी आ जाएगा। फिलहाल इतने फॉर्मूले करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू दे रही हूँ, मेन तो आपका टेंथ में आता है ये।
Collect a spoonful of rust, क्या करना है आपको, क्या करना है, रस्ट का एक चम्मच ले लेना है। अब ये रस्ट क्या होता है, मेटल्स सस्पेंड फॉर्म में मेटल ली हुई है, मतलब रस्ट क्या था, ये इसको बोल रहे थे ना जंग को, तो ये हाइड्रेटेड जो आयरन ऑक्साइड है ये रस्ट लिया, आयरन ऑक्साइड है हाइड्रेटेड फॉर्म में, तो ये रस्ट थी, इसी को जंग का जो फॉर्मूला है, जंग जिस वजह से बनी है, तो ये लिया आपने। And dissolve it in a very small amount of water, इसको थोड़े से पानी में घोल दो। वी फाइंड दैट, हम देखेंगे that the rust remain suspended in water, कि रस्ट जो है वो पानी में, एक चीज़ तो होता है घुल जाना, तो उसको डिसॉल्व कहते हैं। सस्पेंडेड मतलब अच्छे से घुलेगी नहीं, खड़ी रह जाएगी, इसके दाने दाने अलग से दिखाई देंगे। शेक द सस्पेंशन वेल, जो ये बिना घुली हुई चीज़ बनी हुई है इसको अच्छे से घोलने की कोशिश करनी है, शेक करना है। Take the solution with red and blue litmus paper, अभी बताया लिटमस पेपर होते हैं रेड और ब्लू कलर के, अगर रेड से ब्लू कलर चेंज हो रहा है लास्ट में भी तो ये बेसिक दिखाता है, अगर ब्लू से रेड हो रहा है तो वो एसिडिक दिखाता है। तो हम लोगों ने क्या करना है, दोनों सॉल्यूशन को चेक करना है, एक बारी रेड लिटमस से और एक बारी ब्लू से। हमें क्या दिखेगा, रेड लिटमस पेपर ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा, इसका मतलब सब्सटेंस कैसा है, बेसिक। इसका मतलब रस्ट जो हमने लिया है वो बेसिक इन नेचर है। और रस्ट था क्या, आयरन की ऑक्साइड, इसका मतलब सभी मेटल की ऑक्साइड क्या होती है, basic in nature. When a copper object, इसी तरीके से कॉपर का और करके देख लेते हैं। आप लोगों ने देखा होगा तांबा भी हरे से रंग का हो जाता है काफ़ी टाइम के बाद, उसके ऊपर भी एक तरीके की जंग लग जाती है। जंग हम स्पेशली आयरन के लिए यूज़ करते हैं, बाकियों के लिए अलग वर्ड यूज़ होता है कोरोजन। कोरोजन, किसी भी मेटल पर जंग लगने को कोरोजन कहते हैं और सिर्फ लोहे पर जंग लगने को रस्ट कहते हैं। When a copper object, जबकि जब भी कोई कॉपर का ऑब्जेक्ट, तांबे का ऑब्जेक्ट लेते हो, remain in a damp air, इसे भी क्या करो, हवा में छोड़ दो नमी वाली में, फॉर ए लॉन्ग टाइम, काफ़ी टाइम के लिए। It react slowly with carbon dioxide, ये धीरे धीरे कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, और आपने हवा में छोड़ा यानी ऑक्सीजन भी है, वाटर भी है और कार्बन डाइऑक्साइड स्पेशली मेंशन कर दिया, तो ये तीनों के साथ छोड़ दिया। And moisture present in the air, it loses its shine, इसकी शाइन खो जाती है ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ, क्यों, क्योंकि यहाँ पर बन गया green coating of copper hydroxide, हरे रंग की कोटिंग होता है कवर, बिल्कुल पतली सी परत चढ़ जाना किसकी, कॉपर हाइड्रोक्साइड की। ये रहा copper hydroxide, copper C U hydroxide O H को कहते हैं, और कॉपर कार्बोनेट बन जाता है इसके सरफेस पे, जिसकी वजह से इसका रंग हमें हरा दिखाई देता है, क्योंकि ये जो चीज़ बनी है ये हरे रंग की होती है। तो जो कॉपर है वो थोड़े टाइम के बाद ग्रीन होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर।
इसी तरीके से अगर मैं चांदी का एग्जांपल दूँ ना, तो चांदी थोड़ी थोड़ी ब्लैक होने लग जाती है। अब काम करते करते क्या हो जाता है, इसमें पानी भी है, ऑक्सीजन भी है, हवा में छोड़ा हुआ है, तो ये ब्लैक होना स्टार्ट हो जाती है। क्योंकि ये क्या करती है, चांदी जो सिल्वर है, सिल्वर जो है ये एयर में सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है उसके साथ रिएक्ट कर जाती है और बना देती है ए जी टू एस नाम का कंपाउंड और ऑक्सीजन अलग रिलीज़ कर देती है। तो सिल्वर सल्फाइड बोलते हैं इसे, ए जी सिल्वर के लिए यूज़ होता है। तो सिल्वर सल्फाइड बनने की वजह से चांदी काफ़ी टाइम के बाद, ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी, थोड़ा टाइम तो चमक रहती है, नए लेते हैं तो कुछ टाइम के बाद वो ब्लैक होनी स्टार्ट हो जाती है क्योंकि वो सिल्वर सल्फाइड बन गया। लिख दो इसको, सिल्वर सल्फाइड, ये बनने की वजह से ब्लैक हो जाती है। इसी तरीके से ये ये दिया भी हुआ I think ये रहा। When silver object are kept in air, जब सिल्वर ऑब्जेक्ट को हवा में छोड़ते हैं, they get tarnished and gradually turns black. ये भी क्या हो जाता है, इनके ऊपर भी परत चढ़नी स्टार्ट हो जाती है, ब्लैक हो जाती है ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ किसकी वजह से, सिल्वर सल्फाइड की लेयर की वजह से ऑन their surface, उनके सरफेस पे। क्यों? क्योंकि इसके साथ रिएक्शन हो जाती है। एक तो मैंने सल्फर डाइऑक्साइड गैस बोल दिया, इन्होंने यहाँ बता दिया hydrogen sulphide gas present in air. तो आप ये कर सकते हो कि ए जी जो है ना, हाइड्रोजन सल्फाइड एच टू एस, ये गैस प्रेजेंट होती है क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड गैस हवा में थी, हाइड्रोजन पानी था, जिसकी वजह से हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाकर बोल दिया इन्होंने। इस रिएक्शन को थोड़े अलग से बोल दिया, बन गया ए जी टू एस और हाइड्रोजन गैस अलग बन गई। तो ये बनने की वजह से बना वही सेम कंपाउंड है, इसमें यहाँ पर हाइड्रोजन भी रिएक्ट कर जाती है। इसके बाद एक्टिविटी दी हुई है जो कि सिर्फ ये कंक्लूजन देगी कि जो Non-Metals है ना, वो जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं, वैसे भी मैंने बताया मेटल्स और नॉन मेटल एक दूसरे के अपोजिट है। मेटल अगर बेसिक ऑक्साइड बना रहे हैं तो ये कंफर्म है ये एसिडिक ऑक्साइड बनाएंगे। तो इसमें सिर्फ ये दिखाया हुआ है जितने भी नॉन मेटल हैं जब इनके ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो जो चीज़ बनेगी वो एसिडिक ऑक्साइड बनाएगी, वो एसिडिक होगी। तो यहाँ से जैसे देखो कार्बन, कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड बनाती है सीओ और कार्बन डाइऑक्साइड भी। कार्बन मोनोऑक्साइड न्यूट्रल है जबकि कार्बन डाइऑक्साइड वीकली एसिडिक है, थोड़ी थोड़ी एसिडिक है। फॉस्फोरस जो कि नॉन मेटल, ये सभी नॉन मेटल हैं। तो ये दिखे हुए हैं कि कौन एसिडिक है कौन से कैसे हैं। मेन मेन जो आपके काम के हैं CO, CO two, sulphur dioxide acidic बनाता है। वाटर, पानी क्या होता है ना एसिड होता है ना बेस होता है, न्यूट्रल होता है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जिसे एन ओ टू कहते हैं वो क्या है, एसिडिक। मेन आपके ये हैं, बाकी फिर भी एक बार रीड कर लेना। नेक्स्ट है देखो second property, chemical property, reaction with water. जब वाटर के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो क्या होता है, metal react with water. Metal जब पानी के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये डिस्प्लेस कर देते हैं। डिस्प्लेस मतलब प्लेस से हटा देना, डिस मतलब हटा देना, उसकी जगह किसी और को ले आना। हाइड्रोजन फ्रॉम वाटर, पानी में से हाइड्रोजन, पानी बनाए क्या होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। पानी का फॉर्मूला क्या है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एच टू ओ है वाटर का फॉर्मूला। तो ये क्या कह रहे हैं कि वाटर का फॉर्मूला एच टू ओ है। इस रिएक्शन में जब हम मेटल की, किसी भी मेटल की रिएक्शन करवाते हैं, मेटल की रिएक्शन करवाई वाटर के साथ, तो मेटल जो है हाइड्रोजन को उसकी जगह से हटा देगा। खुद तो क्या करेगा, हाइड्रोजन को उसकी जगह से हटा देगा। हाइड्रोजन को हटा दिया तो ऑक्सीजन के साथ जुड़ गया, यानी मेटल की तो ऑक्साइड बन गई, प्लस हाइड्रोजन गैस अलग हो गई। ये है रिएक्शन, बस इसी को बताया हुआ है। तो इसने डिस्प्लेस कर दिया हाइड्रोजन को फ्रॉम वाटर, वाटर से टू फॉर्म मेटल हाइड्रोक्साइड, या तो मेटल की हाइड्रोक्साइड बना देगा, देखो या तो मेटल की ऑक्साइड बनाएगा और हाइड्रोजन गैस तो निकलेगी निकलेगी, या फिर मेटल या दो हाइड्रोजन है, ये क्या करें, एक हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन, जिसको हम बोलते हैं हाइड्रो ऑक्साइड। हाइड्रोक्साइड, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन, ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन। तो ये क्या करे, ओ एच जैसे, जैसे ये दिया हुआ है एग्जाम्पल, और हाइड्रोजन गैस तो निकलेगी ही निकलेगी। जैसे सोडियम है, पानी के साथ रिएक्शन किए, इसने क्या किया, एन ने एक ओ ले लिया और एक एच, हाइड्रोक्साइड बन गई, हाइड्रो ऑक्साइड, और हाइड्रोजन गैस अलग हो गई। तो या तो वो हाइड्रोक्साइड बना देगा या फिर वो ऑक्साइड बना देगा। तो इसमें यही बोला हुआ है, सम मेटल्स, कुछ metal react with cold water, कुछ तो ठंडे पानी के साथ रिएक्ट कर देते हैं, कुछ गर्म के साथ करते हैं, कुछ भाप के साथ करते हैं। ये तो हम शायद थोड़ा बहुत हमें भी पता है कि कुछ चीज़ें ठंडे में नहीं घुलती, जैसे ठंडे दूध में चीनी नहीं घुलती अच्छे से, गर्म दूध में जल्दी घुल जाती है। वैसे ही होते हैं रिएक्शन की कंडीशन, कुछ चीज़ें अच्छे से डिजोल्व हो जाती है गर्म करने पर। तो ये चीज़ दी हुई है। नेक्स्ट एक्टिविटी में कुछ नहीं है, एक्टिविटी यही बता रही है कि जब मेटल रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ तो हाइड्रोजन गैस बनती बनती है। नेक्स्ट है मेटल सच एज, मेटल जैसे कि गोल्ड है, सिल्वर है, प्लेटिनम है, आर क्वाइट अनरिएक्टिव। ये क्या है, बहुत कम अनरिएक्टिव है, मतलब क्या है, ये क्या है, रिएक्ट नहीं करते किसी के साथ, अनरिएक्टिव है। ड्यू टू दिस प्रॉपर्टी, इसी प्रॉपर्टी की वजह से, क्योंकि ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं करते, कभी इनके ऊपर जंग लगने के चांस नहीं होते, कम चांसेस होते हैं। They are used in making ornament, इनको क्या किया जाता है, ऑर्नामेंट यानी कि हमारे ज्वेलरी बनाने के काम आता है, डेकोरेटिव आइटम बनाने के काम आता है, कॉइन बनाने के काम आता है। बहुत टाइम के बाद जंग लगता है इन पे, जैसे सिल्वर पे बताया कि ब्लैक हो जाती है, काफ़ी सालों के बाद होती है, बहुत कम होगी। और, और गोल्ड और प्लेटिनम तो ऑलमोस्ट बहुत रेयर होते हैं। Platinum is used in making alloy, platinum का यूज़ किया जाता है एलोय। एलोय क्या होता है, जब आप दो तीन मेटल को मिला देते हो तो बन जाता है एलोय, दो तीन अलग अलग, जैसे स्टील, स्टील कोई मेटल नहीं है, स्टील आयरन को एक दो मेटल्स के साथ जोड़ के बनाया गया है तो वो होते हैं एलोइज। जब दो तीन मेटल को मिला दे या फिर किसी मेटल को नॉन मेटल के साथ मिला दे।
इलेक्ट्रिकल गैजेट बनाने में आजकल इनका यूज़ किया जाता है। International standard of weight and measures बनाने में इसका यूज़ किया जाता है। जो वेट की मशीन होती है ना मापने की, उसमें यूज़ किया जाता है। Next, non metal do not react with water. ये पानी के साथ रिएक्ट ही नहीं करते, स्टीम मतलब भाप के साथ भी नहीं करते, ना तो ठंडे पानी, ना गर्म पानी, ना ही भाप के साथ। Phosphorus is very reactive non metals, जबकि फॉस्फोरस जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव है। When expose to air, जब इसे हवा में छोड़ दिया जाता है, हवा में क्या है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन है मतलब जलाने के काम आती है। It catches fire, ये इतना ज़्यादा रिएक्टिव है कि हवा में थोड़ी सी ऑक्सीजन से भी जल जाता है। वैसे तो मैं कह रही हूँ हवा में ऑक्सीजन है और किसी भी चीज़ को ऑक्सीजन मिलने का मतलब है वो चीज़ जल जाएगी, लेकिन हम तो नहीं जल रहे। ऐसा इसलिए है क्योंकि हवा में इतनी भी ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं है कि हर चीज़ जल जाए। जो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो हवा में जल जाएगा, इसीलिए कुछ चीज़ों को हम हवा से बचा के रखते हैं। तो फॉस्फोरस को कभी भी खुला नहीं रखा जाता क्योंकि बहुत ज़्यादा रिएक्टिव, अगर इसे खुला हवा में छोड़ दिया तो ये हवा वाली ऑक्सीजन का यूज़ करके जल जाएगा, फायर कैच कर लेगा, इसीलिए इसको स्टोर करके रखा जाता है, पानी में भिगो के ही रखते हैं। Next property, reaction with acid. Acid के साथ reaction. Metal react with acid, metal acid के साथ रिएक्ट करते हैं to form their respective salt. Respective मतलब जिस चीज़ के साथ, जिस टाइप के एसिड के साथ रिएक्ट कर रहे हैं उसी से रिलेटेड सॉल्ट बना देंगे और हाइड्रोजन गैस पक्का रिलीज होगी। जैसे जिंक है, मेटल है, अगर आपने सल्फ्यूरिक एसिड लिया तो इसमें क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड में एस ओ फोर होता है, ये सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला है। हाइड्रोजन गैस अलग कर दो, बाकी जो बच गया जेड एन और यहाँ से एस ओ फोर, तो इसने जिंक सल्फेट बना दिया, जबकि magnesium H two S O four, hydrogen अलग कर तो बना दिया सल्फेट। तो यहाँ सल्फेट था, एस ओ फोर था, तो इन्होंने एस ओ फोर वाला सोल्ट बना दिया। कुछ और होता, सी एल होता, मान लो एच सी एल जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, तो ये सी एल वाला बना देते कंपाउंड। इसलिए बोला जिस टाइप का एसिड होगा उसी जैसा ही कंपाउंड सोल्ट बनाएगा। नेक्स्ट पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप लोगों को खुद करने हैं और ये टेबल दी हुई है, इसको बस एक बार ही रीड कर लेना, टेबल को रीड कर लेना कि मैग्नीशियम जब, अ, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो कैसे करता है, क्या निकलता है क्या नहीं निकलता, बस एक बार ही रीड कर लेना। वाइगरस होता है तेज़ी से, मॉडरेट होता है धीरे से, ठीक है। पॉप साउंड आवाज़ को बताया हुआ है, हाइड्रोजन गैस ना जब भी निकलती है तो एक पूंछ की सी की आवाज़ आती है पॉप सी की, तो उसके लिए यूज़ किया गया। तो ये सिर्फ एक बार ही रीडिंग ले लेना। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप लोग इसी से ट्राई आउट करोगे और आंसर कमेंट बॉक्स में होने चाहिए। फोर्थ देखिए, रिएक्शन विद बेसिस, बेसिस के साथ reaction. Metal react with bases, metal base के साथ रिएक्ट करते हैं to form their respective salt, उन्हीं जैसे सॉल्ट बनाएंगे एंड हाइड्रोजन गैस ज़रूर निकलेगी, मतलब एसिड जैसा ही है, जैसे अभी हमने एसिड के साथ किया था ना वैसे ही बेस के साथ है, हाइड्रोजन गैस यहाँ पर भी रिलीज होगी।
जैसे एग्जांपल दे दिया, एल्यूमिनियम मेटल है, सोडियम हाइड्रोक्साइड ले लिया आपने, बेस होता है जो, पानी ले लिया साथ में, इसको जब रिएक्शन करवाई हाइड्रोजन गैस अलग होगी, बाकी जो बचा उसका सोल्ट बन गया। सोल्ट क्या होता है? सोल्ट का मीनिंग नमक नहीं होता, ये बात ध्यान रखना, केमिस्ट्री में सोल्ट का मीनिंग नमक नहीं होता, उसे कॉमन सोल्ट कहते हैं जो नमक होता है। सोल्ट का मीनिंग होता है जो चीज़ ना ही एसिडिक हो, ना ही खट्टी हो, और ना ही बिटर कड़वी हो, ना ही बेसिक हो, जो एसिड भी नहीं है बेस भी नहीं है, उसको कहते हैं सोल्ट, यानी बीच का। नेक्स्ट देखो reaction of non metal with base. अगर नॉन मेटल की बेस के साथ रिएक्शन करवाएं, आर कॉम्प्लिकेटेड, काफ़ी कॉम्प्लिकेट होती है। We will study this reaction in higher classes, हम इन रिएक्शंस को आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। फिफ्थ देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है? When a more reactive metal, जब ज़्यादा reactive metal is added to salt solution, जब इसे डाल दिया जाता है उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में, उसी के सॉल्यूशन में डाल दें, of a less reactive metal, लेकिन कम रिएक्टिव के, जब एक ज़्यादा रिएक्टिव मेटल को ऐड कर दो किसी कम रिएक्टिव मेटल के सॉल्यूशन में, द मोर रिएक्टिव मेटल, तो मोर रिएक्टिव, जैसे कोई पावरफुल चीज़ है और एक बिना पावरफुल चीज़ है, तो वो क्या करेगी, पावरफुल चीज़ कम पावरफुल को हटा देगी उसकी जगह से, तो मोर रिएक्टिव मेटल जो है डिस्प्लेस कर देती है, हटा देती है उसको उसकी जगह से, लेस रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से। सच ए केमिकल रिएक्शन, ऐसे ही केमिकल रिएक्शन को डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि नाम से ही था कि डिस्प्लेस कर देना, हटा देना, और कौन हटा सकता है, ज़्यादा पावरफुल चीज़ कम को। इन अदर वर्ड्स, तो ये रही definition, displacement reaction is a chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन है इन विच, जिसमें अ मोर रिएक्टिव एलिमेंट, ज़्यादा reactive element displace a less reactive element, come reactive element को हटा देती है फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन, उसके सॉल्यूशन से। जैसे एफ ई आयरन जो कि ग्रे कलर का होता है, कॉपर सल्फेट जो कि ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है, आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है बजाय कि कॉपर के, तो आयरन कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है तो कॉपर को यहाँ टिकने नहीं देगा, उसको हटा दिया उसकी जगह से, खुद जुड़ गया सल्फेट के साथ, तो बना दिया F E S O four और कॉपर हो गया अलग। कॉपर का कलर खाली रेडिश ब्राउन था और F E S O four का ग्रीन कलर का था। तो ये हमें सॉल्यूशन में रिएक्शंस केमिकल है या नहीं इसका पता लगाने के लिए आपको कलर चेंज दिख जाते हैं, तो ये गल-, कलर अलग-अलग थे, इनके कलर अलग-अलग आ गए। इसी तरीके से कॉपर सल्फेट ले लो, जिंक ले लो, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, ये कॉपर को उसकी जगह से हटा दिया, Z N S O four और कॉपर बन गया। जबकि अगर इसका उल्टा ले, Z N S O four copper, copper ज़्यादा रिएक्टिव नहीं था, यहाँ कौन था, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव होता है। अब जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, ज़्यादा वाली, और ये क्या है, कम, कम वाली चीज़ इसको हटा ही नहीं सकते, इसलिए कोई रिएक्शन नहीं होगी। इसी तरीके से कॉपर सल्फेट है, मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम ज़्यादा रिएक्टिव है, कॉपर को हटा दिया उसकी जगह से। जबकि मैग्नीशियम सल्फेट और जिंक लिया, मैग्नीशियम ज़्यादा रिएक्टिव था, कुछ नहीं होने दिया इसने इसको। F E S O four Z N, यहाँ पर जेड एन ज़्यादा पावरफुल था, हटा दिया उसकी जगह से। तो अगर ज़्यादा पावरफुल है तो हटा देगा, तो इसने बता दिया कि मैग्नीशियम एम जी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, फिर जेड एन होता है, फिर एफ ई होता है, फिर सी होता है। इनका यूज़ करके आप सारी रिएक्शन कर सकते हो।
अब नॉन मेटल की बात कर लें तो नॉन मेटल कोई डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो नहीं करती, पर कुछ नॉन मेटल है जो कम रिएक्टिव होते हैं, इसलिए वो थोड़ी बहुत रिएक्शन कर देते हैं। जैसे क्लोरीन है, क्लोरीन है ये नॉन मेटल है, के बी आर में बी आर यानी कि ब्रोमीन, ये भी एक नॉन मेटल है। क्लोरीन ज़्यादा रिएक्टिव था इसलिए इसने ब्रोमीन को हटा दिया और खुद के के साथ जुड़ गया, के सी एल यानी पोटेशियम क्लोराइड बना दिया, ब्रोमीन अलग हो गया, ठीक है। अब डिफरेंस ये हुए आपको इन्हीं को जो आपने अभी भी पढ़े हैं ना कि फिजिकल, अ, केमिकल प्रॉपर्टीज़ को डिफरेंस की फॉर्म में दे दिया। और इसके बाद आपको टॉपिक दे दिया uses of metal and non metal. ये सिर्फ आपको एक बार रीडिंग लेनी है कि कॉपर का सब कुछ कर चुके हैं हम, कॉपर कहाँ यूज़ करते हैं, वायर में यूज़ करते हैं, केबल में यूज़ करते हैं, सब कुछ बता दो, बर्तन बनाने में काम आते हैं, आयरन कहाँ यूज़ होते हैं, जब जब हमने पढ़ा है तो कहीं ना कहीं हमने उनके यूजेस पढ़ चुके हैं। तो इसको रीडिंग ले लेना और यहाँ से आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया, यूजेस हो गए, chemical property, physical property, all done. So आप लोगों को ये कंप्लीट करना है और उसके बाद एक्सरसाइज ट्राई आउट करके मुझे आंसर सेंड करोगे। Thank you and have a nice day.